शताब्दी समारोह से तेजस्वी यादव जी नौ दो ग्यारह हो गए, यानी वो नदारत हो गए। फिर से उन्होंने स्थापित किया कि हाँ तेजस्वी भगोड़ा है।
नमस्कार, मेरा नाम है निखिल, आप देख रहे हैं News4Nation. आज बिहार विधानसभा भवन के 100 साल पूरे हो रहे हैं। इस खास मौके पर राष्ट्रपति महामहिम रामनाथ कोविंद उपस्थित हैं। बिहार विधानसभा परिसर में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया है जिसमें सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हो सभी माननीय को बुलाया गया है। हालांकि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव बीते दिनों तारापुर विधानसभा क्षेत्र गए थे और वहां चुनावी सभा कर रहे थे। अब वो कुशेश्वर स्थान के लिए निकल गए हैं। तेजस्वी यादव इस समारोह में नहीं आने वाले, जिसको लेकर के जदयू ने चुटकी ली है। जदयू की तरफ से जदयू प्रवक्ता निखिल मंडल ने कहा है कि तेजस्वी यादव के विधायक विधानसभा में गाली गलौज करने के लिए आते हैं, तोड़फोड़ करने के लिए आते हैं, लेकिन जब कोई समारोह होता है तो वो भगौड़ा की तरह भाग जाते हैं। क्या कुछ कहा है निखिल मंडल ने, आपको बताते हैं। निखिल मंडल ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि शताब्दी समारोह से गायब रहेंगे तेजस्वी बाबू, मतलब विधानसभा में तेजस्वी और उनके विधायक तोड़फोड़ करने आ सकते हैं, आसन का अवहेलना करने आ सकते हैं, गाली गलौज करने आ सकते हैं, पर शताब्दी समारोह में नहीं आ सकते। इसी तरह नीतीश सरकार के शपथ ग्रहण समारोह से भी गायब थे। सही में भगौड़ा हैं तेजस्वी। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव ने कहा था कि हम अकेले हैं, इसलिए चुनाव प्रचार में जा रहे हैं, इसलिए समारोह में सम्मिलित नहीं हो सकते। उसको लेकर के भी निखिल मंडल ने चुटकी ली है और साफ तौर पर ट्वीट करते हुए लिखा है कि तेजस्वी ने शताब्दी समारोह में नहीं शामिल होने की वजह बताते हुए कहा है कि हम अकेले हैं और हमें चुनाव प्रचार में जाना है, फिर किस बात की नंबर वन पार्टी, यानी इनके विधायक किसी काम के ही नहीं हैं, कोई सुनने को तैयार नहीं, क्या फायदा ऐसी पार्टी का जिसमें ना विधायक का महत्व हो ना सांसद का। तो आपको बता दें कि तेजस्वी यादव कुशेश्वर स्थान के लिए रवाना हो चुके हैं और यहां विधान बिहार विधान सभा भवन का शताब्दी समारोह आयोजन किया जा रहा है, जिसमें नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव शामिल नहीं होने वाले, जिसको लेकर के जदयू लगातार हमलावर है। क्या कुछ कह रहे हैं निखिल मंडल, छोड़े जाते हैं उनके बयानों के साथ।
शताब्दी समारोह से तेजस्वी यादव जी नौ दो ग्यारह हो गए, यानी वो नदारत हो गए। फिर से उन्होंने स्थापित किया कि हाँ तेजस्वी भगोड़ा है। मतलब जिस विधानसभा में कार्यक्रम हो रहा है, जिस विधानसभा के वो सदस्य हैं, जिस कार्यक्रम को अटेंड करने के लिए देश के राष्ट्रपति आए हुए हैं, उस कार्यक्रम में भी वो शरीक नहीं हुए। और उन्होंने इसकी वजह क्या कही?
कि उन्हें बाई इलेक्शन में प्रचार करने के लिए जाना है, वो अकेले हैं। अरे भैया, जब आप अकेले हैं तो सालों भर किस बात का दलील देते रहते हैं कि बिहार की नंबर वन पार्टी है आरजेडी, सबसे बड़ी पार्टी है आरजेडी। यानी कि आपके जो विधायक हैं वो नकारे हैं, किसी काम के नहीं है, उनकी बातों को जनता सुनती नहीं है, तभी तो आप अकेले हैं। यानी आपके ना एमपी, ना एमएलए, ना कार्यकर्ता, किसी को जनता सुनने को तैयार नहीं है। चलिए कोई बात नहीं, सुनाइए सुनाइए, कितना भी आप सुना लीजिए, लेकिन होना वही है कि चुनाव में आपको हार का मुंह देखना पड़ेगा।